हाय फ्रेंड्स, ये units and Dimensions का फिफ्थ वीडियो है। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूजेस ऑफ Dimensions। पिछले वीडियो तक हमने पढ़ लिया था कि हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं उनके Dimensions और उनके डायमेंशनल फार्मूले क्या होते हैं और उनको हम कैसे निकालते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे यूजेस ऑफ Dimensions। इस चैप्टर का सबसे मेन पोर्शन यही है, अगर इम्पॉर्टेंट पोर्शन है। इसमें हम देखेंगे जो Dimensions हैं इनका हम यूज़ करके कै-, कै-, कैसे कैसे इनका हम यूज़ कर सकते हैं और इससे हमको क्या-क्या मिल सकता है। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको देख लीजिए, उसके बाद ही इसको देखिए। जैसे कि हमारे पास यहाँ फर्स्ट यूज़ है वो है कन्वर्जन ऑफ units. मतलब units मीन्स मात्राएं, हम एक यूनिट को दूसरे में बदलेंगे। जैसे सी जी एस यूनिट को एम के एस में बदलेंगे, एम के एस को सी जी एस में बदलेंगे। इसी तरह हम units को इंटरचेंज करेंगे। This is based on the fact that the product of the numerical value N and its corresponding unit U is a constant. Means N क्या है, यूनिट की न्यूमेरिकल वैल्यू है, यू क्या है, यूनिट है। जैसे हमारे पास मान लीजिए एक मीटर है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर। सो जो मीटर सेंटीमीटर है वो मीटर से छोटा है और जो हंड्रेड है वो वन से बड़ा है। सो हम ये कह सकते हैं जिस यूनिट की न्यूमेरिकल वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी वो यूनिट उतनी छोटी होगी। सो यहाँ से हमारे पास जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगी वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू यूनिट होगी और न्यूमेरिकल वैल्यू और यूनिट का जो प्रोडक्ट होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा। जैसे ऐसे वन के जी है, वन के जी is equal to one thousand gram. अब जो ग्राम है वो के जी से छोटा है, लेकिन जो वन थाउजेंड है वो वन से बड़ा है। सो ये जो रिलेशन है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। सो हम इसको लिख सकते हैं N one U one is equal to N two U two. अब you one जो है, जो यूनिट हमने लिया है, जैसे मान लीजिए वो एस आई यूनिट में है तो उसका जो है न्यूमेरिकल वैल्यू एस आई यूनिट में एन वन है और उसका जो डायमेंशनल फार्मूला होगा उस यूनिट में जो उसका डायमेंशनल फार्मूला होगा वो एम, एम वन की पावर ए, एल वन की पावर बी, टी वन की पावर सी। और उसी तरह जो दूसरी यूनिट में है, मतलब जिसमें हमको उसको फाइंड करना वो एन टू है, तो उस यूनिट में जो उसकी डायमेंशन होगी एम टू की पावर ए, एल टू की पावर बी, टी टू की पावर सी। मीन्स डायमेंशन तो दोनों के बराबर होंगे ना, यूनिट अगर सेम units हैं, जैसे फोर्स है, फोर्स की दूसरा जो सी जी एस यूनिट है वो डाइन है, तो इनके दोनों के डायमेंशनल फार्मूले सेम होंगे। सो इनके जो Dimensions होंगी वो भी सेम होंगी।
So we can convert the numerical value of a physical quantity from one system of units into the other system. जैसे हमने पिछले वीडियो में देखा था कि one newton is equal to ten to power five dyne. यहाँ पे जो डाइन है वो सी जी एस यूनिट है फोर्स की। सो, यहाँ पे डाइन जो है वो न्यूटन से छोटा है, लेकिन जो यहाँ पे ten to power five है वो वन से तो बड़ा है ना, यानी जितनी छोटी यूनिट उतना बड़ा उसका न्यूमेरिक वैल्यू। आइए हम एक एग्जांपल देखते हैं जो कन्वर्जन ऑफ units पे बेस है। अब यहाँ पे जो हमारे पास क्वेश्चन है उसमें कहा गया है the value of gravitation constant is G is equal to six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square in S I units. Convert it into C G S system of units. Means हमारे पास जो कैपिटल जी की वैल्यू होती है वो six point six seven into ten power minus eleven newton metre square per K G square होती है एस आई सिस्टम में। इसको हमको सी जी एस सिस्टम में कन्वर्ट करना है। सो, ऐसे यहाँ पे है तो जिस सिस्टम में है या जो यूनिट में जी की वैल्यू है उसका पहले हमको डायमेंशनल फार्मूला पता होगा। मीन्स हमको पहले जी का डायमेंशनल फार्मूला पता होना चाहिए। सो, यहाँ से हो जाएगा N one U one is equal to N two U two. अब जैसे यहाँ पे मास की यूनिट के जी है तो यहाँ ग्राम होगी, लेकिन होगी तो मास की ही यूनिट। सो ये जो एम है ये तो डायमेंशनल फार्मूले के लिए मास ही का होगा ना, और इसकी जो पावर होंगी वो भी सेम होगी क्योंकि यूनिट सेम है। सो, जो हमारे पास कैपिटल जी का डायमेंशनल फार्मूला होता है वो होता है M to the power minus one L cube T to the power minus two. So यहाँ से हमारे पास N one U one is equal to N two U two से ये रिलेशन आ गया। मीन्स एम वन जो है वो जो दी हुई यूनिट में दिया हुआ है उसका मा उस टर्म में मास है, और एल वन जो है जैसे यहाँ मीटर में है, और टाइम जो है वो जो सेकंड में है, उसी तरह यहाँ जो दूसरी यूनिट में जिसमें कन्वर्ट करना है सी जी एस में है तो ये, ये एम मास जो है यहाँ ग्राम में है, लेंथ जो है वो सेंटीमीटर में है, टाइम यहाँ भी सेकंड में ही है। सो आगे देखते हैं। अब जब हम इस इक्वेशन को ट्रांसपोज करेंगे सो हमारे पास क्या आएगा, N two is equal to N one into M one upon M two की power minus one, L one upon L two की power three, T one upon T two की पावर माइनस टू। क्योंकि जब बेस सेम होता है तो पावर जैसे जो नंबर डिवाइड करेंगे तो उनकी पावर्स भी डिवाइड होंगी, मीन्स उनकी पावर जैसे यहाँ पे जो पावर थी वो एम की पावर माइनस वन थी ना, और एम टू की पावर भी माइनस वन थी। So M one upon M two की होल पावर माइनस वन इसको लिख सकते हैं, क्योंकि पावर सेम है तो दोनों को एक साथ डिवाइड करके पावर ऊपर कॉमन लगा दिए। तो एन वन की जो वैल्यू है हमारे पास वो six point six seven into ten to power minus eleven है, और यहाँ पे एम वन जो है वो वन के जी है, एम टू क्या है वन ग्राम है, क्योंकि सी जी एस में कन्वर्ट करना है। वन ग्राम इज इक्वल कितने K G, ten to power minus three K G. Length क्या है वन मीटर, एल टू क्या है वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर बराबर कितने metre, ten to power minus two metre. और दोनों जगह जो टाइम है वो सेकेंड में है। So T one is equal to T two is equal to one second. Substituting these values in the above equation, means यहाँ जो एम वन एम टू ये जितनी वैल्यूज हमको मिली है इनको हम ऊपर वाले इक्वेशन में पुट करेंगे। तो हम जब इसको सॉल्व करेंगे सो हमको जो एन टू की यूनिट मिलेगी, एन टू का जो न्यूमेरिक वैल्यू मिलेगी वो आएगी six point six seven into ten to power minus two. Means हमारे पास सी जी एस सिस्टम में जो कैपिटल जी की वैल्यू होगी वो होगी six point six seven into ten to power minus two dyne centimetre square per gram square. जैसे उसमें होगा न्यूटन तो न्यूटन की जगह डाइन, मीटर स्क्वायर तो सेंटीमीटर स्क्वायर, पर के जी स्क्वायर तो पर ग्राम स्क्वायर। तो ये Dimensions का फर्स्ट यूज़ था कि हम units को कन्वर्ट करते हैं, इसका यूज़ करके हम units का कन्वर्जन कर सकते हैं, क्योंकि N one into U one की जो वैल्यू होती है वो कांस्टेंट होती है। आइए हम आगे देखते हैं। अब जो हमारे पास है वो है to check the dimensional correctness of a given physical equation. Means हमको कोई फिजिकल क्वांटिटी का कोई रिलेशन दिया हुआ है तो हमको उसको चेक करना है कि वो करेक्ट है कि नहीं है, तो इसको हम डायमेंशनल एनालिसिस का यूज़ करके चेक कर सकते हैं। For a given physical relation dimensions of L H S is equal to dimensions of R H S. Means अगर हमको कोई इक्वेशन दी हुई है तो उसमें L H S R H S दोनों होगा। एल एच एस में कोई फिजिकल क्वांटिटी होगी, आर एच एस में कोई फिजिकल क्वांटिटीज होंगी, तो अगर हम उनका डायमेंशन निकालें तो वो दोनों सेम आनी चाहिए। तो अब हम कह सकते हैं कि वो जो इक्वेशन दी हुई है वो डायमेंशनली करेक्ट है। अब इसी को जो हमने डिस्कस किया कि dimensions of L H S is equal to dimensions of R H S, इसी को हम प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी कहते हैं। Every physical equation should be dimensionally balanced. Means अगर हमारे पास कोई भी इक्वेशन है वो डायमेंशनली बैलेंस होनी चाहिए। मीन्स उसके जो एल एच एस के Dimensions हैं और उसके आर एच एस के Dimensions हैं वो दोनों सेम होने चाहिए। Note, But एक dimensionally correct equation may or may not be physically correct. Means हमारे पास कोई एक डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशन है तो ज़रूरी नहीं कि वो मैथमेटिकली भी करेक्ट हो, क्योंकि हो सकता है उस इक्वेशन में डायमेंशनलेस कॉन्स्टेंट्स इन्वॉल्व हो। तो अब जो डायमेंशनल एनालिसिस है इसकी एक लिमिटेशन है, उसको हम आगे पढ़ेंगे कि ये कांस्टेंट की वैल्यू नहीं बता सकता क्योंकि कांस्टेंट की डायमेंशन ही नहीं होती। But a dimensionally wrong equation must be wrong. लेकिन एक जो डायमेंशनली रॉन्ग इक्वेशन है वो ज़रूर ही रॉन्ग होगी, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शंस हैं। अब देखते हैं कि हम इसका प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी का यूज़ करके कैसे हम चेक करते हैं एल एच एस की डायमेंशन और आर एच एस की डायमेंशंस। सो यहाँ पे हमारे पास दिया हुआ है test whether the given formula is correct और not dimensionally. Means हमारे पास यहाँ एक फार्मूला दिया हुआ है, इसको हमको वेरीफाई करके बताना है कि ये सही है डायमेंशनली कि नहीं है। अब जो हमारे पास फोर्स है, फोर्स का डायमेंशनल फार्मूला क्या है, M L T to power minus two. ठीक, एल एच एस की डायमेंशन ये आ गई। मास का एम, वेलोसिटी का एल टी माइनस वन की पावर टू, क्योंकि यहाँ वेलोसिटी का होल स्क्वायर है, अपॉन आर, आर क्या है, रेडियस, रेडियस लेंथ के टर्म में है। सो यहाँ से जब यहाँ पावर अंदर आएगी तो L square T minus two हो जाएगा, एक एल से एक एल कट जाएगा तो एल टी माइनस टू हो जाएगा। सो हमारे पास जो Dimensions ऑफ एल एच एस हैं वो Dimensions ऑफ आर एच एस के बराबर आ जाएंगी। So this is dimensionally correct equation. अब हम देखते हैं अगला example. So that the expression of the time period T of a simple pendulum of length L given by T is equal to 2 pi into under root L by G is dimensionally correct. अब जैसे हमने पढ़ा ना, इस चैप्टर्स में जो भी ज़्यादातर जो क्वांटिटीज़ हैं वो आगे आगे चैप्टर्स में हम पढ़ेंगे। तो जो यहाँ पे एक फार्मूला दिया हुआ कि जो सिंपल पेंडुलम होता है, पेंडुलम जो होता है वो ऑसिलेट करता है ना, तो उसके जो टाइम पीरियड का फार्मूला होता है वो ये होता है, दिया हुआ है। तो बताना है इसकी जो Dimensions हैं वो डायमेंशनली करेक्ट है। सो आइए हम इसको चेक करते हैं। सो हमारे पास फार्मूला है T is equal to two pi into under root L by G. Dimensions of L H S, time period की डायमेंशन तो टाइम ही होगी। Dimensions of R H S क्या होंगे हमारे पास, लेंथ क्या होगा एल, और जी क्या होता है acceleration due to gravity. Acceleration का डायमेंशनल फॉर्मूला होता है L T minus two. So हमारे पास यहाँ एल से एल कट गया, टी ऊपर जाएगा तो टी स्क्वायर होगा अंडर रूट के अंदर, तो रूट हटने के बाद ये केवल टी बचेगा। So Dimensions of L H S equal to Dimensions of R H S. So the formula is dimensionally correct.
अब यहाँ पे एक चीज़ देखते हैं, principle of homogeneity in dimensions. जैसे हमारे पास एक इक्वेशन है S is equal U T plus half A T square. अब ये हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है कि जो थ्री इक्वेशंस के मोशन है, मतलब तीन थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन, उसमें ये जो है पहला जो है v is equal to U plus A T है, दूसरा है S is equal to U T plus half A T square, तीसरा है v square is equal to U square plus two A S. So S is equal to U T plus half A T square. अब जैसे मान लीजिए ये एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट जो होगा वो डिस्प्लेसमेंट के ही तो बराबर होगा। मीन्स यू टी के जो Dimensions होंगे वो डिस्प्लेसमेंट के होने चाहिए। वेलोस जैसे वेलोसिटी इंटू टाइम क्या होता है, वेलोसिटी इंटू टाइम डिस्टेंस ही तो होता है, तो डिस्टेंस मी-, मीटर में मेजर करते हैं। उसी तरह एक्सीलरेशन क्या होता है, metre per second square into second square, तो सेकंड स्क्वायर से सेकंड स्क्वायर कट गया, केवल मीटर बचा। मीन जैसे हमारे पास है पाँच के जी, तो पाँच के जी में हम दो मीटर तो ऐड नहीं कर सकते ना। पाँच के जी में ऐड होगा तो वही क्वांटिटी ऐड होगी जो मास की होगी। उसी तरह यहाँ जो यू टी है वो डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट में डिस्प्लेसमेंट ही ऐड होगा। So the dimensions of S, U T and half A T square all are same. अब हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल देखते हैं। अब जो हमारे पास यहाँ पहला है S is equal U T plus half A T square, ये हमने ऊपर देखा कि ये डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशन है और मैथमेटिकली भी करेक्ट है, क्योंकि हमने इसको क्लास नाइन्थ में पढ़ा है ना कि S is equal U T plus half A T square. अगर हम यहाँ से वन बाई टू को हटा भी दें, क्योंकि वन बाई टू एक टू तो एक न्यूमेरिक कांस्टेंट है, तो ये डायमेंशनलेस है। अगर हम इसको हटा भी देते हैं तो ये देखते हैं कि S is equal U T plus half A, S is equal to U T plus A T square, ये भी डायमेंशनली करेक्ट होगा, क्योंकि वन बाई टू से कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। सो, यहाँ से एक हम कंक्लूजन निकालते हैं कि जो डायमेंशनली करेक्ट इक्वेशन है, जैसे ये ज़रूरी नहीं कि ये मैथमेटिकली भी करेक्ट हो, लेकिन जो मैथमेटिकली करेक्ट इक्वेशन है वो मैक्सिमम टाइम्स डायमेंशनली करेक्ट होगी, कुछ एक्सेप्शंस को छोड़कर। आइए आगे देखते हैं। A dimensionally correct equation may or may not be correct mathematically. ऐसा हमने कहा नहीं कि कोई इक्वेशन अगर डायमेंशनली करेक्ट है तो ज़रूरी नहीं कि वो मैथमेटिकली भी करेक्ट हो। Second, a mathematically correct equation is always correct dimensionally with some exception. Means हमारे पास कोई एक मैथमेटिकली करेक्ट इक्वेशन है, वो हमेशा डायमेंशनली करेक्ट होगी कुछ एक्सेप्शंस को छोड़कर।
जैसे यहाँ हमारे पास है D N is equal to U plus A by two into two N minus one. ये क्या है? इसको हम काइनेमेटिक्स आने वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे कि जो distance displacement in nth second means पाँचवें सेकंड में कोई चीज़ कितनी डिस्प्लेसमेंट की है वो है। तो यहाँ जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो तो मीटर्स में होगा। ये क्या है? यू। यू क्या है? वेलोसिटी। वेलोसिटी किसमें होगी? मीटर पर सेकंड में। और यहाँ पे ये एन माइनस वन है, टू एन माइनस वन। इसका जो मेन होता है वो टाइम होता है, टाइम के टाइम को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। एनवे सेकंड में दूरी क्या होगी? पाँचवें सेकंड में, तो यहाँ फाइव रखेंगे। सो ये टी है और ये एक्सीलरेशन क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक सेकंड से एक सेकंड कट जाएगा तो मीटर पर सेकंड आ जाए। ये वेलोसिटी, ये भी वेलोसिटी, लेकिन ये तो डिस्प्लेसमेंट है ना। सो ये जो इक्वेशन है ये मैथमेटिकली तो करेक्ट है लेकिन डायमेंशनली इनकरेक्ट है। तो आप समझ गए ना कि कुछ एक्सेप्शंस के साथ एक मैथमेटिकली करेक्ट इक्वेशन हमेशा डायमेंशनली भी करेक्ट होगी। Note, the physical quantities separated by the symbols plus, minus, equal, greater than, less than, etc have the same dimensions. Means अब ये तो साफ है ना कि अगर हमको किसी चीज़ में कुछ ऐड करना है तो उसकी दोनों की जो units होंगी वो सेम होंगी। अगर एक मीटर में है तो दूसरा मीटर में ही होना चाहिए। अब हम Dimensions का तीसरा यूज देखते हैं क्या है। To establish the relation among various physical quantities. Means हमको कोई एक फिजिकल क्वांटिटी दे दे दी जाएगी और कहा जाएगा कि ये इस पे डिपेंड कर रही, इस पे डिपेंड कर रही, इस पे डिपेंड कर रही, तो बताना है कि इनका जो करेक्ट रिलेशन होगा वो क्या होगा। जैसे अब कह दिया गया displacement is equal to velocity upon time है, तो वेलोसिटी अपॉन टाइम हमको कह दिया गया जो डिस्प्लेसमेंट है वेलोसिटी और टाइम पे डिपेंड कर रहा है, तो हमको एग्जैक्ट रिलेशन निकालना है कि वेलोसिटी अपॉन टाइम ही होगा, वेलोसिटी इंटू टाइम नहीं होगा। सो, इसको हम डायमेंशनल एनालिसिस से निकाल सकते हैं। If we know the factors on which a given physical quantity may depend, अगर हमको ये पता है कि जो फिजिकल क्वांटिटी दी हुई है वो किन फैक्ट किन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है, तो हम a formula relating the quantity with those factors means तो हम उस क्वांटिटी का फार्मूला निकाल सकते हैं उस फैक्टर्स के रिलेशन में। मीन्स जो हमको जिस पे डिपेंड कर रहा और जो हम जो डिपेंड कर रहा उसके बीच में हम रिलेशन निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं, Frequency of a stretched string depends upon, means जो एक स्ट्रिंग है अगर हम उसको खींच लें, स्ट्रेच करें, तो उसकी जो फ्रिक्वेंसी होगी वो टेंशन पे डिपेंड करती है, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग पे डिपेंड करती है और मास पर यूनिट लेंथ पे डिपेंड करती है। टेंशन क्या है? टेंशन फोर्स है। लेंथ ऑफ स्ट्रिंग मतलब जो स्ट्रिंग हमने लिया है उसकी लंबाई और mass per unit length means unit length पे उसका कितना मास है। तो जो फ्रिक्वेंसी है स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग की वो tension, length of string, mass per unit length पे डिपेंड करती है। तो हमको इसका एग्जैक्ट रिलेशन निकालना कि ये होगा क्या, तो हम इस फॉर्म का यूज़ करके निकाल सकते हैं, मीन्स डायमेंशनल एनालिसिस का यूज़ करके हम निकाल सकते हैं। Suppose that the frequency F depends on the tension raised to the power A, length raised to the power B and mass per unit length raised to the power C. Means जो यहाँ पे टेंशन है, मतलब जो फ्रिक्वेंसी है टेंशन की पावर ए पे डिपेंड कर रहा है, लेंथ की पावर बी पे डिपेंड कर रहा है और मास पर यूनिट लेंथ जिसको म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं उसकी पावर सी पे डिपेंड कर रहा है। सो हमको यही ए बी सी फाइंड करना है, फिर इस पे पावर लगा देंगे तो जब ए बी सी हम निकाल लेंगे तो हमको ए बी सी की जब वैल्यू मिल जाएगी तो हम यहाँ पे पुट कर देंगे, उसके बाद ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा। So F proportional to F की पावर ए, एल की पावर बी, म्यू की पावर सी, मतलब इनकी Dimensions जो है उनकी पावर ए बी सी है। सो यहाँ से प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाने के लिए हमने एक कांस्टेंट लगाया। So F is equal to K F to the power A, L to the power B, mu to the power C. Equation first. Here K is a dimensionless constant. यहाँ जो के है एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट है। दस हमारे पास क्या आया, एफ की जो Dimensions होंगी वो इनकी Dimensions के सेम होंगी ना। अगर अभी हमने पढ़ा ना कि जब दो फिजिकल क्वांटिटीज दी होती है, मतलब कोई इक्वेशन है तो उनके जो एल एच एस के Dimensions हैं वो आर एच एस दोनों बराबर होने चाहिए, एल एच एस और आर एच एस की Dimensions बराबर होनी चाहिए। तो फ्रिक्वेंसी की डायमेंशन और ये जो इधर टर्म दिया हुआ है इसकी डायमेंशन सेम होनी चाहिए। सो फ्रिक्वेंसी की डायमेंशन क्या होती है, M zero L zero T to power minus one. Frequency की यूनिट क्या होती है, वन अपॉन सेकेंड या पर सेक या hertz. One upon time period को फ्रिक्वेंसी कहते हैं। फोर्स का क्या होता है, M L T to power minus two. अब इस पर ए पावर लगी तो ए लगा दिया, लेंथ को एल से तो इसकी power B, mass per unit length, mass upon length, length ऊपर आया माइनस वन और इसकी पावर सी।
अब यहाँ पे एम की पावर ए आएगा, यहाँ एम की पावर सी आएगा, तो दोनों अगर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी मल्टीप्लिकेशन में, तो एम की पावर ए प्लस सी और एल की पावर ए, एल की पावर बी, एल की पावर माइनस सी, तो ये भी ऐड हो जाएंगी, तो एल की power A plus B minus C और टी की पावर यहाँ minus two A, so T की पावर माइनस टू ए। सो हमारे पास जो एल एच एस की Dimensions आई वो आई जीरो जीरो माइनस वन, और यहाँ कहीं A plus C, A plus B minus C minus two A. So इनके जो एम है, एल है, टी है, इसकी Dimensions दोनों सेम होनी चाहिए ना, क्योंकि एक ही चीज़ का फॉर्मूला है, ये भी फ्रिक्वेंसी है, ये भी फ्रिक्वेंसी ही होगा। For dimensional balance the dimensions on both side should be same. वही कि डायमेंशनली करेक्ट होनी चाहिए, तो इस वजह से इनकी जो Dimensions हैं वो सेम होनी चाहिए। सो यहाँ से हम कंपेयर करें तो A plus C is equal to zero, A plus B minus C is equal to zero, minus two A is equal to minus one. So जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से तो हमको डायरेक्ट मिल जाएगा A is equal to one by two. जब इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमको सी की वैल्यू मिलेगी माइनस वन बाई टू। अब हमारे पास ए और सी की वैल्यू है, इसमें हम पुट करेंगे तो हमको बी की वैल्यू आ जाएगी। सो हमारे पास जो ए बी सी की वैल्यू है वो है A is equal to half, C is equal to minus half and B is equal to minus half. अब हम इसको इक्वेशन वन में पुट कर देंगे, उसके बाद देखेंगे हमारे पास रिलेशन क्या आता है। सो हमारे पास जो ए बी सी की वैल्यू है उनको हम इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो हमको मिलेगा F is equal to K, F की पावर हाफ, एल की पावर माइनस वन, म्यू की power minus one by two, क्योंकि ए की वैल्यू थी वन बाई टू, बी की वैल्यू थी माइनस वन, सी की वैल्यू थी माइनस हाफ। सो जब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे तो आएगा F is equal to K upon L into under root F upon mu. अब ये जो के है ये क्या है, एक कांस्टेंट है, तो के की वैल्यू हमको एक्सपेरिमेंटली हाफ मिली। अब जो डायमेंशनल एनालिसिस है वो हमको कांस्टेंट की वैल्यू नहीं दे सकता, क्योंकि कांस्टेंट्स आर डायमेंशनलेस। सो हमने देखा एक्सपेरिमेंटली के की वैल्यू वन बाई टू होती है। सो हमने के की वैल्यू यहाँ पे पुट की तो हमको मिला F is equal to one upon two L into under root F upon mu. So frequency का मतलब जो स्ट्रेच स्ट्रिंग होती है उसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है उसका फार्मूला ये होता है। इसको हम आगे वेव्स चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम एक बहुत ही अमेजिंग क्वेश्चन देखते हैं। Can pressure, density and volume, volume नहीं velocity taken as fundamental quantities. Means कहा गया है कि प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी को हम फंडामेंटल क्वांटिटीज मान सकते हैं। जैसे हमको पता है फंडामेंटल क्वांटिटीज होती हैं एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करती हैं। सो अगर प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी एक दूसरे पर किसी भी रिलेशन से डिपेंड कर रही हैं तो इनको हम फंडामेंटल क्वांटिटी नहीं ले सकते हैं। अब जो हमारे पास प्रेशर का डायमेंशनल फार्मूला है वो है M L to the power minus one T to power minus two. Density mass upon volume, तो मास का एम, वॉल्यूम का L cube, L to the power minus three. Velocity का L by T, so L T minus one. So अब हम इसको कैसे पता करेंगे कि ये जो है इनको हम फंडामेंटल क्वांटिटीज ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। सो आइए हम इसको देखते हैं। अब यहाँ जो प्रेशर की Dimensions वो क्या है, one minus one minus two, density की one minus three zero, velocity की जीरो वन माइनस वन। अब हम इसका यूज करके एक मैट्रिक्स बनाएंगे। अब मैट्रिक्स क्या होती है आइए समझाते हैं। अब जो हमको प्रेशर, डेंसिटी, वेलोसिटी की Dimensions मिली उसको हम एक रेक्टेंगुलर बॉक्स में इस तरह लिख लेंगे, one minus one minus two, one minus three zero, zero one minus one. तो इसमें कितनी रोज़ हैं, कितनी रोज़ हैं इसमें, एक दो तीन, कितने कॉलम हैं, एक दो तीन। सो ये जो मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है। अब हम इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे, डिटर्मिनेंट निकालेंगे। हमको ये चेक करना है कि हम प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी को फंडामेंटल क्वांटिटी ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। तो अब हम इसका निकालेंगे डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट अगर हमने इसका डिटर्मिनेंट निकाला, अगर वो जीरो आया तो not possible, means हम इसको फंडामेंटल क्वांटिटीज के रूप में नहीं ले सकते। अगर does not equal to zero आया तब हम इसको ले सकते हैं। सो, इसका डिटर्मिनेंट निकालने का मतलब है, जैसे आपको क्या करना है, वन लेना है, वन के नीचे वाली जो कॉलम है इसको हाइड कर लीजिए, इसको हाइड कर लीजिए, इसको आपने ऐसे हाइड किया, इसको आपने ऐसे हाइड किया, ठीक। और आपने माइनस थ्री और माइनस वन का प्रोडक्ट किया और वन और जीरो का किया। सो यहाँ पे क्या आया, minus three into minus one three minus zero, ये आया। अब यहाँ पे अब इसको माइनस वन को लेंगे, अब हम लगाएंगे पहले बीच में माइनस साइन, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब इस एरो को, अब ये जो ये रो है इसको हम हाइड करेंगे, इस कॉलम को हाइड करेंगे। सो इसका वन और माइनस वन का प्रोडक्ट करेंगे, जीरो और जीरो का करेंगे। सो हमको वन और माइनस वन का प्रोडक्ट क्या होगा, माइनस वन और माइनस जीरो। अब हम तीसरी रो लेंगे, यहाँ माइनस टू, ये माइनस टू आएगा और माइनस टू। अब इस रो और इसकी कॉलम को हम हाइड कर देंगे, ठीक, इसको हाइड किया। सो हमारे पास क्या आया, one into one zero into minus three, तो जीरो इंटू माइनस थ्री तो जीरो हो जाएगा, वन इंटू वन वन बचेगा। अब हम आगे जब इसको सॉल्व करेंगे सो हमारे पास आएगा three minus one minus two, so determinant is equal to zero आ रहा।
सो नॉट पॉसिबल मीन्स हम इनको प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी को फंडामेंटल क्वांटिटीज के फॉर्म में नहीं ले सकते, और ये नहीं ले सकते क्योंकि इनका डिटर्मिनेंट जीरो, अगर ये determinant does not equal to zero होता तब हम इसको ले सकते थे। और जो प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी में रिलेशन होता वो होता है pressure is equal to rho V square. जब हम इसको फ्लूइड में पढ़ेंगे तो बर्नौली थ्योरम में आएगा rho g h P plus rho g h plus half rho V square is equal to constant. तो वहाँ पे ये जो होता है ये प्रेशर ही होता है रो we square. सो इस वजह से हम प्रेशर, डेंसिटी और वेलोसिटी को फंडामेंटल क्वांटिटीज नहीं ले सकते। होप करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। अब हम देखते हैं जो डायमेंशनल एनालिसिस है इसकी लिमिटेशंस क्या है, मतलब इसकी कमियाँ क्या हैं। जैसे हमको पता है कि इससे हम कांस्टेंट की वैल्यू नहीं प-, फाइंड कर सकते और कांस्टेंट नहीं फाइंड कर सकते कि क्वेश्चन में है कि नहीं है। सो इन्हीं को हम देखते हैं। पहला जो है हमारे पास, by this method the value of dimensionless constants can not be calculated. Means अगर कोई रिलेशन है हमारे पास उसमें डायमेंशनलेस कांस्टेंट हैं तो हम उनकी वैल्यू नहीं फाइंड कर सकते। जैसे हमारे पास अभी हमने निकाला frequency on stretched string one upon two L into F upon mu, तो वन अपॉन टू तो यहाँ पे एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट है ना। उसी से time period of simple pendulum, तो T is equal to two pi into under root L by G. Two pi क्या है, एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, तो इसको तो हम निकाल नहीं सकते। सो फर्स्ट लिमिटेशन जो है वो यही है कि हम कांस्टेंट को नहीं फाइंड कर सकते। सेकंड देखते हैं, by this method the equation containing trigonometrical, exponential and logarithmic terms can not be analysed. अब हम इस मेथड से ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन जैसे sine theta, cos theta, tan theta, exponential terms, e की पावर एक्स, लॉग एक्स, ये सब जो है हम फाइंड नहीं कर सकते कि इस इक्वेशन में इन्वॉल्व है कि नहीं है, क्योंकि ये सब डायमेंशनलेस होते हैं। और डायमेंशनल एनालिसिस का सबसे बड़ा लिमिटेशन यही है कि हम जो कॉन्स्टेंट्स होते हैं उनको नहीं फाइंड कर सकते क्योंकि उनकी units नहीं होती हैं। जिसकी units नहीं होती उसको हम डायमेंशनल एनालिसिस से फाइंड नहीं कर सकते। अब तीसरा हमारे पास क्या है, this method is useful when a physical quantity depends on other quantities by multiplication and power relation. It can not be used if a physical quantity depends on sum और डिफरेंस ऑफ टू क्वांटिटीज। मीन्स अगर अभी जैसा हमने पिछले में देखा ना कि हमने कोई फार्मूला ड्राइव किया तो उसमें जो फिजिकल क्वांटिटीज़ या जो फैक्टर इन्वॉल्व हैं वो प्रोडक्ट में हो या डिवाइड में हो तभी हम उसको फाइंड कर सकते हैं। जैसे हमने अभी निकाला था कि जो फ्रिक्वेंसी होती है स्ट्रेच स्ट्रिंग की वो force, mass per unit length और लेंथ पे डिपेंड करती है, तो ये सब प्रोडक्ट में थे तब हमने इसको फाइंड कर दिया। लेकिन अगर हमको यहाँ पे देखिए S is equal U T plus half A T square है। अब हमको यहाँ पे इसको अगर हम डेराइव करें तो इसको हम डायमेंशनल एनालिसिस से नहीं डेराइव कर पाएंगे क्योंकि बीच में सम आ गया। सो अगर हम कह दें कि जो डिस्प्लेसमेंट है वो वेलोसिटी, टाइम और एक्सीलरेशन पे डिपेंड कर रहा है, सो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हम इसको डायमेंशनली नहीं पा सकते। हमको एक फार्मूला ये मिल जाएगा कि एक आ जाएगा S is equal to U T, एक आ जाएगा ए टी स्क्वायर। लेकिन हम, हमको क्या पता बीच में प्लस होगा माइनस होगा इन डिवाइड होगा, ये तो नहीं पता ना हमको। तो इस वजह से प्लस और माइनस वाली क्वांटिटीज़ को हम डायमेंशनली डिराइव नहीं कर सकते। चौथा लिमिटेशन ये है कि अभी तक हमने जितने भी देखे जो डिपेंडेंसी, उसमें जो फिजिकल क्वांटिटी दी हुई है वो तीन कम से कम, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा तीन ही फैक्टर पे डिपेंड करती है। अगर मान लीजिए कोई फिजिकल क्वांटिटी है वो चार फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है, जैसे प्रेशर है, फोर्स, वेलोसिटी, डेंसिटी, टाइम, चारों पे डिपेंड कर रही है, तो हम क्या करेंगे, pressure is directly proportional to F की पावर ए, वी की पावर बी, रो की पावर सी, टी की पावर डी की टाइम है। सो हमको यहाँ जो प्रेशर का डायमेंशन है वो क्या है, एम की पावर वन, एल की पावर माइनस वन, टी की पावर माइनस टू। सो अगर हम इसको कंपेयर करेंगे तो हमारे पास थ्री इक्वेशन ही तो बनेंगी, एक बार एम की पावर को कंपेयर कर लेंगे, एक बार एल की, एक बार टी को, टी की। लेकिन जो यहाँ पे हमारे पास जो है वेरिएबल्स चार है, इक्वेशन तीन है, सो हम इनको कैसे फाइंड कर सकते हैं। सो डायमेंशनल एनालिसिस का एक ये भी एरर है, इसको हम फाइंड कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमको हायर फिजिक्स आनी चाहिए या हायर मैथ्स आनी चाहिए। इसका यूज, इसको हम निकाल सकते हैं बकिंघम पाई थ्योरम का यूज़ करके, लेकिन वो हमारे सिलेबस में नहीं है। सो आप समझ गए होंगे कि यूजेस ऑफ Dimensions क्या होती हैं। एक बार आप इस वीडियो को रिवाइज कर लीजिएगा और जो पिछले वीडियो हैं उनको भी देख लीजिएगा। होप करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आएंगे। Thankyou For Watching.